हेलो स्टूडेंट्स, आज हम लोग बात करेंगे memory write cycle की। तो देखिए, जैसे कि हम लोगों ने पिछले लेक्चर में पढ़ा था, पिछले लेक्चर में हम लोगों ने मेमोरी रीड साइकिल को डिस्कस किया था। आज हम लोग बात करेंगे कि राइट ऑपरेशन कैसे परफॉर्म होता है। तो today we will discuss memory write cycle in eight zero eight five microprocessor. ठीक है, तो देखिए इसमें memory write cycle को समझने के लिए सबसे पहले आपको क्या करना होगा, सबसे पहले आपको ये ध्यान रखना होगा कि देखिए eight zero eight five executes the memory write cycle to store data either in data memory और स्टैक मेमोरी। ठीक है, जो memory write cycle है वो स्टोर वो यूज़ होता है to store the data to store the data either in data either in data memory, या तो मेमोरी डेटा मेमोरी में डाटा स्टोर करने के लिए ये ऑपरेशन यूज़ किया जाता है, और या तो स्टैक मेमोरी में डाटा स्टोर करने के लिए ये ऑपरेशन यूज़ किया जाता है। अगर ये डाटा मेमोरी में हम यूज़ कर रहे हैं, if it is been written in data memory, the address is generated by general purpose register pair. मतलब अगर आप डेटा मेमोरी में डाटा राइट कर रहे हैं तो एड्रेस कहाँ से मिलेगा, एड्रेस मिलेगा आपको रजिस्टर पेयर से। ये ध्यान रखिएगा, रजिस्टर पेयर जो हम लोगों ने बी सी डी ई और एच एल पेयर पढ़े हुए हैं ना पिछले लेक्चर्स में, तो रजिस्टर पेयर से हमें एड्रेस मिलेगा। और अगर हम स्टैक मेमोरी में डाटा राइट कर रहे हैं तो क्या होगा, एड्रेस हमको कहाँ से मिलेगा, एड्रेस हमको मिलेगा स्टैक पॉइंटर से, एस पी। ठीक है, रजिस्टर पेयर क्या होते हैं, स्टैक पॉइंटर क्या होते हैं, ये प्रीवियस वीडियो में आप जाइए, सारी चीज़ें ऑलरेडी एक्सप्लेन्ड है और जो रेगुलर स्टूडेंट्स हैं उनको ऑलरेडी क्लियर होगा। ठीक, अब इसमें memory write cycle में क्या क्या ऑपरेशन परफॉर्म होते हैं इसको समझने के लिए आपको क्या करना होगा, सबसे पहला काम आपको इसका timing diagram बनाना होगा। ठीक है, तो timing diagram पहले हम ड्रॉ कर लेते हैं, उसके बाद हम लोग उसको एक एक करके सारी चीज़ों को एक्सप्लेन करेंगे। तो timing diagram जब हम ड्रॉ करेंगे तो सबसे पहले हमें मालूम है कि memory write cycle में क्या होता है, इसमें तीन टी स्टेट होते हैं, टी वन, टी टू और टी थ्री। तो ये हमने सबसे पहले तीन टी स्टेट बना दिए, ये हो गया टी वन, ये हो गया टी टू, ये हो गया टी थ्री। अब इसके बाद क्या करेंगे, जैसे जैसे सारे सिग्नल्स हम लोग दिखाते हैं, जैसे हम लोगों ने मेमोरी रीड साइकिल में दिखाया था, सबसे पहले आप क्या बनाइए, मान लीजिए हमने कहा कि क्लॉक सिग्नल हम लोग ड्रॉ करते हैं, तो सबसे पहले क्लॉक सिग्नल ड्रॉ करेंगे। तो क्लॉक सिग्नल मान लीजिए हमने ड्रॉ किया, ये हो गया।
ये हो गया, ये ये क्या हो गया, ये हो गया क्लॉक सिग्नल। अब इसके बाद फिर ए एट से ए फिफ्टीन तक, ठीक है, तो ए एट से ए फिफ्टीन तक आप ड्रॉ कीजिए एड्रेस लाइंस। तो एड्रेस लाइंस आप ड्रॉ करेंगे, ये हो गया ए एट से ए फिफ्टीन तक एड्रेस लाइन हो गई, ठीक है। इस उसके बाद ए डी ज़ीरो से ए डी सेवन तक, तो ये हो गया ए डी ज़ीरो से A D zero to A D seven. उसके बाद एड्रेस लैच एनेबल सिग्नल आप ड्रॉ कीजिए, तो एड्रेस लैच एनेबल सिग्नल हम ड्रॉ करेंगे तो वो हो गया, ये हो गया A L E A L E signal. अब input output oblique memory signal, तो input output oblique memory signal आप ड्रॉ करेंगे तो वो आपका आ जाएगा इस तरह, ठीक। ये हो गया इनपुट आउटपुट ऑब्लिक मेमोरी। फिर क्या रह गया, रीड सिग्नल। तो रीड सिग्नल आप ड्रॉ करेंगे तो मान लीजिए रीड सिग्नल आ गया आपका यहाँ पे, ये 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 हो गया आर डी बार। फिर अब राइट सिग्नल ड्रॉ कीजिए, ठीक है। तो राइट सिग्नल आप जब ड्रॉ करेंगे तो वो आएगा आपका इस तरह, ये हुआ, ठीक है। फिर ये गए और फिर इस तरह इसको मिला दीजिएगा, यहाँ पे ये सारे मिला दीजिएगा, ठीक है। ये हो गया आपका डब्ल्यू आर, क्लियर। उसके बाद रह गया आपका स्टेटस सिग्नल। तो स्टेटस सिग्नल हम लोग ड्रॉ करेंगे तो स्टेटस सिग्नल कैसे आएगा, स्टेटस सिग्नल ड्रॉ कर लीजिए, तो जैसे हम लोग अभी तक ड्रॉ करते आए हैं, ठीक है। ये हो गया, ये थोड़ा सा बढ़ा लीजिएगा, ये हो गया, इस तरह और इस तरह, ठीक है। तो ये आप ये आपका मान लीजिए ये बाउंड्री इसकी यहाँ तक चली गई, ठीक। तो ये हो गया आपका एस ज़ीरो और एस वन, ठीक। अब इसमें कौन सी चीज़ क्या रहती है और किस तरह से होती है वो आपको यहाँ पे लिखना पड़ेगा। तो ये क्या है, ये है आपका हायर ऑर्डर एड्रेस, तो इसको आप लिख सकते हैं हायर ऑर्डर एड्रेस, ठीक। ए डी ज़ीरो से ए डी सेवन क्या है, ये टी वन में तो ये हो जाएगा lower order address, lower order address, और ये यहाँ पे उसके बाद क्या काम करेगा, data from C P U, data from C P U, इसको मिला दीजिए पूरा ऐसे, ठीक है। फिर एड्रेस लैच एनेबल हो गई यहाँ पे, ठीक है। इनपुट आउटपुट मेमोरी ये हो गया आपका, ठीक। उसके बाद डब्ल्यू रीड सिग्नल जो है आर डी चूंकि बार है तो ये क्या होगा, ये वन होगा। वन मतलब आर डी की वैल्यू क्या हो जाएगी, आर डी बार की वैल्यू क्या हो जाएगी, ज़ीरो, मतलब रीड इनएक्टिव रहेगा। यहाँ पे डब्ल्यू आर आप देख रहे हैं, ये हो गया, यहाँ पे एक्टिव हो रहा है जब ये ज़ीरो हो रहा है। अभी इसको स्टेप बाय स्टेप एक्सप्लेन करते हैं। फिर यहाँ पे जो स्थिति रहेगी एस ज़ीरो एस वन की, तो ये एस ज़ीरो इक्वल टू कितना रहेगा, वन, और एस वन कितना रहेगा, एस वन रहेगा आपका ज़ीरो, और ये Memory Write operation हो जाएगा, ठीक। अब देखिए, अब इसको आप स्टेप बाय स्टेप समझिए। तो सबसे पहले क्या होगा कि देखिए टोटली हमने यहाँ पे क्या दिखाया हुआ है कि there are three T stage, T one, T two and T three. Actually the timing cycle matches with the memory read cycle with the following few changes. तो अब जो पिछले लेक्चर में हमने Memory Write Cycle पढ़ाया था और आज जो Memory Write Cycle पढ़ा रहे हैं, उसमें देखिए खाली दो ही तीन जगह पे आपको चेंज दिखेगा। पहला पहला चेंज क्या है, यानी अगर इसको हम मेमोरी रीड साइकिल से इस timing diagram को कंपेयर करें तो आपको केवल तीन चेंज मिलेंगे। देख आप देख लीजिए इसमें क्या है, आर डी बार वहाँ पे ज़ीरो था, यहाँ पे क्या है वन है। डब्ल्यू आर बार वहाँ पे वन था, ठीक है, यहाँ पे क्या है ज़ीरो हो गया है। डब्ल्यू आर यानी राइट बार ये ज़ीरो हो गया है। और तीसरा जो चेंज है वो ये है कि it does not increment program counter, it क्योंकि प्रोग्राम काउंटर का यहाँ रोल ही नहीं है, तो it does not increment Program counter. तो मेमोरी रीड साइकिल से और मेमोरी राइट साइकिल में ये तीन चेंजेस हैं। एक तो आर डी बार वहाँ पे ज़ीरो था, यहाँ वन हो गया है, डब्ल्यू आर बार वहाँ पे वन था, यहाँ ज़ीरो हो गया है, और प्रोग्राम काउंटर वहाँ इंक्रीज इंक्रीज कर रहा था, यहाँ पे उसका कोई फर्क नहीं पड़ना है। ठीक, अब आप इसका ऑपरेशन शुरू कीजिए। तो इसमें ऑपरेशन में मान लीजिए हमने सबसे पहले स्टेप लिया स्टेप वन। तो अब स्टेप वन में देखिए क्या होगा। अगर हम स्टेप वन की बात करें तो स्टेप यानी स्टेट टी वन, यानी स्टेट टी वन, तो इसमें देखिए क्या है कि in T one state eight zero eight five sends the appropriate status signal input output oblique memory bar S zero and S one. तो टी वन स्टेट में क्या होता है, ये जो आपका स्टेटस सिग्नल है इस ये और ये microprocessor इनको सेंड करता है। ठीक, तो I O oblique memory bar क्या है, यहाँ पे देखिए देख रहे हैं जीरो हो जा रहा है ये, ठीक, और एस जीरो वन हो जा रहा है, एस वन जीरो हो जा रहा है। The sixteen bit address is transferred on A eight, A fifteen and A D zero A D seven. तो जो सिक्सटीन बिट का एड्रेस है वो इस पे और इस पे, यहाँ पे अपर अपर एट बिट यहाँ ट्रांसफर हो जा रही है और लोअर एट बिट यहाँ ट्रांसफर हो जा रही है। तो ये एड्रेस ट्रांसफर हो गया स्टेप वन में और स्टेटस सिग्नल microprocessor ने भेज दिए। अब आ जाइए स्टेप टू में। स्टेप टू में क्या होता है, स्टेप टू में ये होता है कि स्टेप टू यानी T two state, T two state में क्या हो रहा है, यहाँ पे देखिए टी टू वाले में, in T two state the address on the A D zero A D seven that is A zero to A seven is removed. अब देखिए टी टू में यहाँ पे जो ये, ये था, यहाँ पे जो था ना, यहाँ देखिए खत्म, ये रिमूव हो गया। और रिमूव होने के बाद क्या होगा, and the data to be stored in memory is transferred on this line. अब देखिए यहाँ पे क्या आ गया, डाटा आ गया। ठीक है, the control signal W R bar is made low, यानी डब्ल्यू आर को क्या किया इन्होंने यहाँ टी टू में, ये देखिए लो कर दिया, इस जगह पे लो हो गया control signal. Control signal low होने से क्या होगा, the W R bar low will make memory active to accept the contents of data bus. तो जैसे ही आप राइट डब्ल्यू आर बार को जीरो करेंगे, मेमोरी एक्टिव हो जाएगी डाटा को एक्सेप्ट करने के लिए। The accepted contents are stored at selected location. ठीक है, तो जब ये यहाँ से और यहाँ तक के बीच में ये राइट ऑपरेशन होगा तो जो डाटा यहाँ पे है, ये डाटा ये मेमोरी में जिस भी लोकेशन पे स्टोर होना है वहाँ पे स्टोर हो जाएगा। क्लियर। अब आ जाइए स्टेप थ्री में, यानी T three state.
टी थ्री स्टेट में देखिए क्या होगा, timing diagram में देखिए कि in this state data from data bus is stored at memory location, ठीक है, W R bar is made high. अब टी थ्री स्टेट में क्या होगा, जब ये यहाँ से यहाँ तक में डेटा जो है, ये जो डेटा था ये मेमोरी लोकेशन में स्टोर हो चुका, तो फिर से डब्ल्यू आर बार को यहाँ पे देखिए ये हाई कर दिया गया। हाई मतलब राइट ऑपरेशन पूरा हो चुका है। तो W R bar is made high which deactivates memory and microprocessor completes the machine cycle. मतलब जब यहाँ से यहाँ तक के बीच में राइट ऑपरेशन पूरा हो गया तो दोबारा से डब्ल्यू आर बार को हाई कर दिया गया। हाई करने से क्या होगा कि microprocessor और मेमोरी के बीच में जो कनेक्शन था, जो टेम्पररी कनेक्शन एस्टेब्लिश था, क्योंकि ये इसके ऊपर राइट कर रहा था, वो डीएक्टिवेट हो जाएगा। क्लियर, मतलब वो कनेक्शन ब्रेक हो जाएगा। तो इस तरह से <clears throat> memory write cycle में microprocessor काम करता है। तो I hope कि आपको ये क्लियर हो गया होगा। अगर कोई कंफ्यूजन या डाउट है या चीज़ें नहीं क्लियर हैं तो कमेंट लाइन में कमेंट करके पूछिएगा। और अगर वीडियो कंटेंट पसंद आ रहा है तो प्लीज़ वीडियो को शेयर कीजिए, लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए और नोटिफिकेशन बेल को ऑन कर दीजिए ताकि नेक्स्ट वीडियो जब डाली जाए आपकी इन्फॉर्मेशन, आपको उसकी इन्फॉर्मेशन तुरंत मिल जाए। Thank you.